नमस्कार साथियों, मैं कुणाल आप सभी का sanskriti IAS यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं विरासत कर यानी कि inheritance tax के बारे में। विरासत कर क्या कोई ऐसा कर है जो आपको विरासत में मिलता है जी देना ही देना है? नहीं, दरअसल विरासत कर एक इस प्रकार का कर है जो आपको विरासत में मिली हुई संपत्ति पर लगाया जाता है। अब चर्चाओं में क्यों है मामला? दरअसल भारत में आज के समय में राजनीतिक माहौल में विरासत कर बहुत अधिक चर्चाओं में है और सभी पार्टियां इसको लेकर के कुछ ना कुछ डिस्कशन कर रही हैं, अपनी अपनी रैलियों में इसका प्रयोग भी कर रही हैं। चर्चाओं में आने की जो शुरुआत है वह होती है Sam Pitroda साहब से। यह आज के समय में इंडियन ओवरसीज कांग्रेस के अध्यक्ष हैं। ये यूएस में थे। इन्होंने यहाँ पर बातचीत करते हुए स्टेटमेंट दे दिया कि देखो, मुझे लगता है कि आपने जिंदगी भर जो भी संपत्ति कमाई है, जरूरी है कि आप अपने जाने के बाद उस संपत्ति का कुछ हिस्सा जनता के लिए छोड़ दें ताकि जनता का विकास हो सके। इन्होंने ये भी कहा कि मुझे ठीक लगता है कि आप अपनी आधी संपत्ति जनता के लिए छोड़ दें। जनरली लोग यह सोचते हैं कि हमने जितनी मेहनत की है, चाहे हमारा जो भी एम्पायर है, जो भी लेगेसी है, वह सब हम अपने बच्चों को दें या अपने परिवार को दे करके जाएं ताकि वह आगे परेशानियां ना उठाएं, उनके लिए चीज़ें सेटल रहें। लेकिन पित्रोदा साहब चाहते हैं कि आपने जो भी कमाया उसमें से थोड़ा बहुत या आधा लगभग आप जनता के लिए भी दे दें ताकि जनता की स्थिति का भी सुधार हो सके। तो जैसे ही इन्होंने ये सब बातें प्रस्तुत की, बाकी और दल भी आ गए। अब इन्होंने आपस में एक दूसरे के ऊपर तंज कसना शुरू कर दिया और अपने अपने तर्क देने भी शुरू कर दिए। अब जैसे कि हमें पता है कि भाई चुनावी माहौल है, लोकसभा चुनाव हो रहे हैं, तो भारतीय जनता पार्टी ने इसका पूरा लाभ उठाया। भारतीय जनता पार्टी का साफ साफ कहना है कि देखो, कांग्रेस की मानसिकता इस प्रकार की हो गई है, आप लोग जीते जी टैक्स तो देंगे ही देंगे, अब मरने के बाद भी आपके जो भी संपत्ति बच गई है आपको उस पर भी टैक्स देना होगा, क्योंकि जीते जी तो हम लोग ये सब काम करते ही हैं, सबको पता है, चाहे वस्तुएं खरीद रहे हो टैक्स दे रहे हो, अगर आप कहीं से हाईवे से निकल रहे हो तो उसके बाद आपको टोल टैक्स देना पड़ता है। इसके अलावा इनकम पे भी टैक्स लगाया जा रहा है, अगर आपका बिजनेस है तो आप इनकम टैक्स दे रहे हैं उसके माध्यम से भी, सब चीज़ें चल ही रही, मतलब टैक्स आप किसी ना किसी रूप में दे रहे हैं। ये तब की स्थिति है जब आप जीते जी दे रहे हैं, लेकिन जीते जी आप क्या कर रहे हैं कि इसमें से कुछ ना कुछ अपने लिए बचा रहे हैं और धीरे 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 कुछ ना कुछ अपने इकट्ठा कर रहे हैं। अब यहाँ पर अगर inheritance tax लागू हो जाता है तो उस स्थिति में मामला ऐसा बनेगा कि जीते जी आपने जो कमाया उसमें से पहले ही टैक्स दिया, अब मरने के बाद उसी हिस्से में से जो बच गया है उस पर से भी अब टैक्स वसूला जाएगा। तो क्या लगता है भारत में इस प्रकार का एक टैक्स होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? बीजेपी की तरफ से यही स्टेटमेंट आया कि भाई कांग्रेस की मानसिकता इस प्रकार की है कि जिंदगी के साथ भी और जिंदगी के बाद भी, यानी कि जिंदगी भर जो मेहनत की है जिंदगी भर टैक्स लेंगे ही लेंगे, बाद में मरने के बाद जो बच जाएगा वहां से भी टैक्स लेंगे। हालांकि कांग्रेस ने Sam Pitroda के जो ये बयान था इससे अपना पूरा मुंह मोड़ लिया, कह दिया कि नहीं ये इनके अपने पर्सनल विचार हैं। वहीं Sam Pitroda कह रहे हैं कि भाई मेरे बयानों को या मेरे शब्दों को तोड़ मरोड़ के पेश किया जा रहा है और मैंने जो बातें कही हैं वह सिर्फ और सिर्फ यूएस के लिए कही है, ना कि भारत के लिए। पर मामला खास है, जरूरी है हम लोग कि अच्छे से विरासत कर को समझें, क्या होता है विरासत कर, किस प्रकार से लगाया जाता है।
भारत में आज के समय में तो लागू नहीं है, लेकिन क्या कभी लागू था या लागू हो सकता है, क्या क्या संभावनाएं हैं, और भारत के परिप्रेक्ष्य में विरासत कर अगर लागू होता है तो विरासत कर क्या लाभकारी हो सकता है, हर एक पक्ष को हम लोग अच्छे समझेंगे। वहीं दुनिया की स्थिति समझेंगे कि विश्व के कितने देशों में आज के समय में विरासत कर लागू है। हर एक चीज को समझने से पहले जरूरी है कि एक प्रश्न पे भी नजर डाल ली जाए। हो सकता है कि कुछ इस प्रकार का प्रश्न आप लोगों से प्री में पूछ लिया जाए, तो जरूरी है कि अगर आपको आंसर पता हो तो कमेंट करना है। वहीं अपने मेंस के नोट्स जरूर बना लेने हैं क्योंकि खास विषय है ये। और जब कभी भी हम देखते हैं कि इस प्रकार से कर चर्चाओं में आते हैं तो यूपीएससी परीक्षा या पीसीएस परीक्षाओं में प्रश्न बन जाते हैं। चलिए मामला समझना शुरू कर देते हैं। सबसे पहले समझते हैं दरअसल विरासत कर होता क्या है। तो देखिए, विरासत कर एक प्रकार का प्रत्यक्ष कर होगा, यानी कि आपके घर में जो भी मुख्य व्यक्ति था उसने जिंदगी भर जो जो कमाया, अंत में एक संपत्ति का हिस्सा वह छोड़ गए। संपत्ति में कुछ भी हो सकता है, ठीक है, चाहे प्रॉपर्टी हो, चाहे ज्वेलरी हो, या फिर इसके अलावा धनराशि वगैरह हो, तो वह जो भी बचा है उसके ऊपर यह टैक्स लगाया जाएगा। तो इस प्रकार से क्या होगा, आपको प्रत्यक्ष रूप से ही यह देना होगा। हालांकि जो ये विरासत कर है इसको कुछ और नामों से भी जाना जाता है। इसको संपत्ति कर भी बोलते हैं, मृत्यु कर भी बोलते हैं और एस्टेट ड्यूटी के रूप में भी इसको जाना जाता है। ये इसके अनेक नाम हैं। एक मृत व्यक्ति के धन और संपत्ति के कुल मूल्य पर उनके कानूनी उत्तराधिकारियों के वितरित किए जाने से पहले इसको लगा दिया जाता है। यानी कि अब जब व्यक्ति जिसकी भी मृत्यु हुई है, मृत्यु के तुरंत पश्चात ऑफिसर्स आएंगे, देखेंगे जी क्या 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 व्यक्ति छोड़ के गया, हर एक चीज को देखा जाना जाएगा और देख जान करके उसका जो भी कुल मूल्य होगा, कुल मूल्य के आधार बता दिया जाएगा कि आपको जी इतना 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 पहले एक inheritance tax देना होगा। जब आप inheritance tax दे देंगे तब जाकर के आप इस पूरे धन और इसकी संपत्ति की कस्टडी ले सकते हैं। अगर आप टैक्स नहीं देंगे तो आपको कस्टडी नहीं दी जाएगी। तो पहले टैक्स दिया जाना यहाँ जरूरी कर दिया जाएगा। इसके साथ ही इसकी जो गणना होती है वह एक छूट या कटौती के बाद होती है। ठीक है, छूट मतलब क्या रहती है, देखो जब जब कभी भी inheritance tax की बात होगी तो उसमें यह अर्थ नहीं होगा कि मान लीजिए कि आपने जिंदगी भर जितना भी इकट्ठा किया, अंत में पता लग रहा है कि आपके पास में 8 लाख है या 5 लाख है, तो ऐसा नहीं है कि मतलब जो भी छोटी मोटी राशि आपके पास बचेगी सब पे लगा दिया जाएगा, नहीं। ये खासतौर पे बड़े लोगों के लिए माना जाता है, जो लोग बहुत अधिक कमा लेते हैं तो उनके लिए मानते हैं कि ठीक है बहुत ज़्यादा बच गया है तो उसमें से कुछ हिस्सा निकाल दिया जाए। तो पहले ही एक कटौती राशि या छूट की राशि निर्धारित कर दी जाती है, जिसके बाद अगर आप उससे ऊपर जाते हैं, आपके पास उससे अधिक धन या अधिक संपत्ति होती है, तब जाकर के inheritance tax की व्यवस्था लागू होती है। ये भी नियम कहते हैं। ठीक है, इसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है, देखो क्यों लागू करना चाहते हैं या दुनिया के अनेक देशों में इसको लागू क्यों किया गया। तो Sam Pitroda साहब वाली बात हम लोग दोबारा पकड़ लेते हैं। यहाँ पर क्या कहा है कि जिंदगी भर आपने जो कमाया, मरने के बाद उसका कुछ हिस्सा जनता के लिए छोड़ दिया जाए। जनता के लिए क्यों छोड़ना है? ताकि सामाजिक कल्याण हो सके, अर्थव्यवस्था की स्थिति में सुधार हो सके, वहीं दूसरा पहलू धन का पुनर्वितरण हो सके। तो यही इसके उद्देश्य हैं। सरकार के लिए ही एक प्रकार से राजस्व का सोर्स होता है, वहीं इसके अलावा धन का पुनर्वितरण भी इसके माध्यम से कर दिया जाता है। तो सरकार भी खुश, सरकार के पास पैसा आएगा, सरकार कल्याणकारी योजनाओं में खर्च करेगी, जिससे उम्मीद की जा सकती है कि हाँ कुछ ना कुछ सुधार व्यवस्था में होगा और चीजें बदलेंगी।
क्लियर है इतना सभी लोग को? तो यह सारी बातें जो खास थी यह है विरासत कर के मामले में थी। अब यहाँ पर आप लोग को एक बात और ध्यान रखनी है कि जब जब कभी भी किसी व्यक्ति को विरासत मिलती है, मतलब जो भी उसको मिल रहा है, तो वह उसके पास में दो तरह से चीज़ों को डेवलप करती है। जैसे कि अगर प्रॉपर्टी है, हो सकता है व्यक्ति उसमें खुद रहने को ना जाए, किराया उसको पास आ सकता है। तो यहाँ पर गवर्नमेंट मानती है कि विरासत में आपको जो संपत्ति मिलेगी या तो वह आपके लिए किराए का रूप बन सकती है या फिर ब्याज के लिए भी आपके लाभ दे सकती है। तो किराया मिलेगा, ब्याज मिलेगा। अब यहाँ पर एक और ट्विस्ट है, ट्विस्ट समझिए, ट्विस्ट किस प्रकार है। देखो, पहले एक व्यक्ति था, उसने मेहनत करके सब कुछ कलेक्ट किया, लेकिन उस दौरान उसने जितनी मेहनत की, जो भी कलेक्ट किया, वह लगातार टैक्स दे रहा था। अब क्या हुआ कि उसका कोई भी उत्तराधिकारी बना, उसके पास बची हुई संपत्ति आई, लेकिन गवर्नमेंट ने पहले ही कह दिया कि नहीं जी, इसमें से आपको इतना हिस्सा तो पहले टैक्स के रूप में देना होगा, तब आप बाकी संपत्ति की कस्टडी ले पाएंगे। चलो मान लो व्यक्ति यहाँ भी मान गया, अग्री कर दिया कि चलो जी ठीक है, मैं यहाँ पर भी सहमत हो जाता हूँ। अब क्या स्थिति है, अब गवर्नमेंट एक और व्यवस्था लागू करेगी इसके बाद में। मान लीजिए प्रॉपर्टी है या प्रॉपर्टी है या आप किसी प्रकार से पैसे को इन्वेस्ट कर रहे हैं, उसके बाद में अब आपको चाहे प्रॉपर्टी से वहां पर रेंट मिल रहा हो या आप पैसे से और अधिक पैसा बना रहे हैं, तो गवर्नमेंट कहेगी कि आप उस प्रॉपर्टी का यूज करके, उन संसाधनों का उपयोग करके और अधिक चीजें आगे बढ़ा रहे हैं, अब आपको आगे जो जो चीजें आप कर रहे हैं आपको उस पर भी टैक्स देना होगा। तो यहाँ पर यह नियम भी लागू होता है कि आपके पास जो जो संपत्ति आपको मिली है, क्या चाहे उससे किराया आ रहा है, चाहे उससे ब्याज आ रही है, आप जब जब अपनी इनकम कैलकुलेट करवाएंगे गवर्नमेंट के सामने, तो ज़रूरी है कि अगर आप एक करदाता के रूप में वहां पर सुनिश्चित किए जाते हैं तो आपको वहां पर उस पे से भी कर देना होगा, यह भी ज़रूरी है। और उसके बाद में क्या होगा कि व्यक्ति सभी चीज़ों को जानेगा, समझेगा और जितने भी कर उसके ऊपर लगते हैं उन सभी संसाधनों से जितने भी धन अर्जित कर पाता है, जो भी चीज़ें अर्जित कर पाता है, उसके बाद जो जो कर बनता है उसको वह सभी कर देना भी होगा। ये महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, ये सारी inheritance tax के बारे में। मतलब संपत्ति मिली लेकिन उसके साथ साथ विरासत में आपको बहुत सारे कर भी मिल गए जो देने पड़ेंगे। तो इसी वजह से समझने के मामले में यह विषय बेहद महत्वपूर्ण है, खास है। चर्चाओं में इस वजह से है और इसी वजह से अन्य पार्टियां इसका प्रयोग कर रही हैं, कोई समर्थन कर रहा है, कोई विरोध कर रहा है, यह सब कुछ हम लोग यहाँ देख पा रहे हैं। तो यह सारी बात जो थी, यह सारी बात विरासत कर की थी, विरासत कर से जुड़ी हुई जितनी भी चीज़ें थी वो क्लियर हो गई हैं। इसके साथ ही आपको अब जानना है कि भारत में स्थिति क्या है विरासत कर की। तो आपको मैं पहले बता चुका हूँ कि भारत में आज के समय में कोई भी विरासत कर लागू नहीं है। हालांकि विरासत कर लागू नहीं है, उसके बावजूद हम देखते हैं कि भारत के बहुत सारे लोग विदेशों में अपना पैसा जमा करते हैं या विदेशों में जाकर के प्रॉपर्टी खरीद के उन्होंने रखा हुआ है अपने लिए। ठीक है, भारत में स्थिति यह है कि आज के समय में कोई इस प्रकार की कर प्रणाली लागू नहीं है, यानी कि आज के समय में आप कितना भी कमा लो आपको कोई भी विरासत कर नहीं देना है। ठीक, लेकिन एक समय हुआ करता था जब भारत में विरासत कर की व्यवस्था थी। कब? उन्नीस सौ तिरपन में भारत सरकार के द्वारा एक अधिनियम बनाया गया था जिसको नाम दिया गया था संपत्ति शुल्क अधिनियम उन्नीस सौ तिरपन।
इस अधिनियम की खास बात यह थी कि इसके अंदर शामिल किया गया था विरासत कर का सिद्धांत। हालांकि इसके मामले में कुछ खास प्रावधान किए गए थे, जैसे कि यहाँ पर व्यवस्था की गई थी कि अचल और चल दोनों प्रकार की संपत्तियों पर लागू होगा, ये ध्यान रखना होगा। वहीं इसमें यह भी व्यवस्था की गई थी कि देखिए जो ये विरासत कर है सिर्फ और सिर्फ संघ सूची का विषय रहेगा। संघ सूची का विषय रहने का अर्थ क्या है कि सिर्फ और सिर्फ केंद्र सरकार को ही अधिकार होगा कि वह जिस कर के लिए व्यवस्था करे, इसके प्रावधान करे और वसूले। राज्य का इसमें कोई भी मामला नहीं रहने वाला है, यह भी यहाँ पर स्पष्ट इनके द्वारा कर दिया गया था। तो सिर्फ और सिर्फ संघ सूची का विषय यानी कि केंद्र सरकार के अधिकार में ही माना गया था इस विरासत कर को। किस प्रकार से निर्धारित किया गया था इसके लिए, तो यहाँ पर गवर्नमेंट ने यह भी व्यवस्था की थी कि अगर जब जब विरासत कर की बात होगी तो इसकी दर का जो भी निर्धारण करना होगा, यह निर्धारण उत्तराधिकारी को प्राप्त संपत्ति के कुल मूल्य और वहीं उत्तराधिकारी का संबंध क्या है, इन दोनों चीजों पर निर्धारित किया जाएगा। अगर मान लीजिए कि आप बिल्कुल ही करीबी हैं, जैसे कि मान लीजिए पिता के बाद में पुत्र को मिल रही संपत्ति, तो उस स्थिति में कर हो सकता है कि कम वसूला जाए। लेकिन मान लीजिए कि आप दूर के रिश्तेदार हैं, उसका कोई खास नेक्स्ट किन नहीं रहा, जैसे कि संतान नहीं रही, आप किसी और प्रकार से लेकिन जुड़े हुए हैं और व्यक्ति चाहता है कि संपत्ति आपको ही मिले मरने के बाद में, पहले उसने विल कर दी है, आपको दी जाएगी, लेकिन उसमें से अमाउंट फिर अच्छा खासा डिडक्ट कर लिया जाएगा। गवर्नमेंट यहाँ पर यह भी व्यवस्था करती है। तो भारत में व्यवस्था थी कि दर का निर्धारण होगा, संपत्ति कितनी मिली है, मूल्य क्या है और आपका संबंध क्या है मृतक व्यक्ति से जिसने पूरी संपत्ति अर्जित की है, इसके आधार पर व्यवस्था चलती थी। ऐसे ही व्यवस्था चलती रही। फिर इसके अंदर स्लैब जो थे उसको परिभाषित किया गया उन्नीस सौ अट्ठावन में एक और बार, यानी कि सरकार ने थोड़े संशोधन किए और संशोधन करते हुए स्लैब था उसको पाँच प्रतिशत से चालीस प्रतिशत कर दिया। मतलब अलग अलग स्थितियों में अलग अलग रूप से इसकी व्यवस्था लागू होगी। सबसे कम पाँच प्रतिशत, सबसे अधिक चालीस प्रतिशत, चालीस प्रतिशत से ऊपर नहीं वसूला जाएगा, यह भी यहाँ पर निर्धारित कर दिया गया। लेकिन बाद में सरकार बदली और उन्नीस सौ पचासी में राजीव गांधी सरकार को ख्याल आया कि वास्तव में यह कर गलत है, नहीं वसूला जाना चाहिए। तो इसी वजह से उन्नीस सौ पचासी में राजीव गांधी सरकार ने संशोधन किया और विरासत कर की व्यवस्था को भारत से समाप्त कर दिया। हालांकि जब जब सरकार कोई भी कार्य करती है तो कारण बताना पड़ता है क्यों कर रहे हैं, क्योंकि जब सरकार लागू करती है किसी चीज को तो बताती है कि हम क्यों लागू करना चाहते हैं, जैसे कि विरासत कर के लिए क्या क्या उद्देश्य हो सकते हैं, धन का पुनर्वितरण और सरकार के लिए रिवेन्यू का एक सोर्स अच्छा खासा। ठीक उसी प्रकार से जब इन्होंने इसको व्यवस्था से हटाया तो इनको भी बताना था क्यों हटा रहे हो, तो राजीव गांधी सरकार ने बताया कि देखिए इसका उद्देश्य है एक न्याय संगत समाज की स्थापना करना, समाज में समानता स्थापित करना, लेकिन यह जो कर है इस प्रकार के उद्देश्यों की पूर्ति नहीं कर पा रहा है। वहीं धन असमानता को भी कम करने में यह सफल नहीं हो पा रहा है। तो इस स्थिति में अगर इसको बनाए रखते हैं तो दिक्कतें ज्यादा है। वहीं राजीव गांधी सरकार ने यह माना कि शुद्ध लाभ इससे जो भी हो रहा है वह नकारात्मक ही हो रहा है, तो हमें जब लाभ नहीं हो रहा है तो क्यों चीजों को आगे बढ़ाना। वहीं इन्होंने यह माना कि टैक्स से जो भी आय प्राप्त हो रही है वह प्रशासन की लागत से काफी कम है, यानी कि जितना पैसा आप उस टैक्स को कलेक्ट करने में खर्च कर दे रहे हैं उससे कम ही प्राप्त हो रहा है। मतलब जितने अधिकारी या जो भी आपने विधि सुनिश्चित की हुई है उससे कम ही कर प्राप्त कर रहे हैं, तो क्या फायदा जब घाटे की ही व्यवस्था हो रही है तो, और शुद्ध लाभ आपको नकारात्मक हो रहा है। सरकार चाहती है कि ठीक है हम लोग मान लीजिए कोई भी एक सिस्टम तैयार कर रहे हैं, लेकिन जो भी आ रहा है रेवेन्यू हमारे पास में वह इतना तो हो कि कुल लागत से ऊपर जाए, ताकि कहीं ना कहीं उपयोग कर सकें। जब आप लाभ नकारात्मक स्थिति में देख रहे हैं तो क्यों चाहेंगे कि बढ़ता रहे। इसके अलावा सरकार जो थी उस समय में बहुत सारे मुकदमों में फंस गई, क्योंकि बहुत सारे लोगों के अपने अपने तर्क हैं। देखो आज भी जाओगे ना सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में दुनिया भर के केस पड़े हुए हैं। कोई चीज सही होगी लोग उसके अगेंस्ट भी तर्क दे देंगे, कोई चीज गलत होगी तो उसके समर्थन में भी तर्क दे देंगे कि नहीं ये इस इस मामले में सही है, इस इस मामले में गलत है। बहुत सारी पिटिशन हम लोग आए दिन डिस्कस भी करते हैं अपनी क्लासेस में, ये भी होता है। तो ठीक इसी प्रकार क्या हुआ कि जिस प्रकार सरकार ने चाहा था कि विरासत कर के माध्यम से उसकी आय बढ़े, लोग पहुंच गए कोर्ट कि देखिए जी हमने कमाया, हमने किया, सब कुछ हमने किया, और जब हमने किया था उस समय भी टैक्स दिया था। अब हमारे जो भी पूर्वज हैं, हमारे पिता हैं, माता है, जिसने भी ये सब चीजें तैयार की हैं, जिसकी भी लेगेसी है ये, उसने कमाने के समय टैक्स दिया था। अब जब यह हम लोग को मिल रही है उनकी मृत्यु का, अब हम फिर इस पर टैक्स दें, ये क्या स्थिति है? तो यह मामले भी पहुंचे कोर्ट में। तो उसके बाद सरकार बहुत सारे मामलों में फंस गई इस वजह से। तो फिर सरकार को लगा कि यार ठीक है खत्म कर देते हैं, क्यों आगे बढ़ाना, बेवजह ना नहीं रखना चाहिए। तो उन्नीस सौ पचासी में खत्म कर दिया। उसके बाद भारत में कभी भी विरासत कर लागू नहीं किया गया। हालांकि चर्चाओं में कई बार आया है, ये देखने को हम लोग को मिलता चला आया है। वर्ष 2018 में जो तत्कालीन वित्त मंत्री थे अरुण जेटली साहब, उन्होंने भी प्रस्ताव किया था, उन्होंने समर्थन किया था कि हाँ विरासत कर भारत में होना चाहिए अगर आप चाहते हैं भारत की स्थिति सुधर जाए उस स्थिति में। पर क्यों जरूरी है कि हम लोग समझें कि भारत को क्या-क्या लाभ हो सकते हैं अगर भारत में विरासत कर को लागू किया जाता है उस स्थिति में। सबसे पहली बात, समतामूलक समाज की स्थापना करना। देखो मामला वही आ रहा है कि धन का पुनर्वितरण करेंगे तो समाज में स्थापना हो सकती है समानता की, ये हम उम्मीद कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। बाकी पिछला जो प्रयोग था वह तो विफल हो ही गया, ये हम लोगों ने खुद देख लिया राजीव गांधी सरकार की स्टेटमेंट के माध्यम से। हमारे संविधान का अनुच्छेद उनतालीस जो डीपीएसपी का एक हिस्सा है, directive principles of state policies, yes exactly. तो यहाँ पर कहा गया है कि धन एवं उत्पादन के जो साधन होंगे, सरकार के पास जिम्मेदारी कि पुनर्वितरण पर ध्यान दें। ऐसा ना हो कि जितने भी हमारे पास संसाधन हैं, जो भी धन है, वह समाज के कुछ लोगों के पास केंद्रीकृत हो जाए और बाकी लोग उससे वंचित रहें। तो यह जिम्मेदारी सरकार की रहेगी कि देखो आप यह सुनिश्चित करो कि धन का समान वितरण रहे और पुनर्वितरण की व्यवस्था भी चलती रहे ताकि केंद्रीकरण ना हो सके। तो अनुच्छेद उनतालीस डीपीएसपी का याद रखिएगा। वहीं इसके अलावा भारत में धन केंद्रीकरण की स्थिति क्या है यह भी समझिए। जैसे कि भारत में सबसे अमीर लोग अगर कुल जनसंख्या का देखें तो मात्र एक प्रतिशत है, लेकिन धन उनके पास सबसे ज्यादा है। कुल जनसंख्या का आप एक प्रतिशत होने के बावजूद लगभग हमारी पूरी अर्थव्यवस्था की आधी संपत्ति पर कब्जा किए हुए हैं। सबसे अमीर लोग कुल जनसंख्या का मात्र एक प्रतिशत हैं और हमारे देश की कुल संपत्ति का इक्यावन दशमलव पांच प्रतिशत पर कब्जा इनका बना हुआ है। वहीं इसके अलावा देखते हैं हम दूसरे स्तर पर जो उनके बाद आते हैं वह है दस प्रतिशत अमीर लोग, जिनके पास सतहत्तर दशमलव चार प्रतिशत संपत्ति है।
इसके अलावा निचले स्तर पर देखते हैं हम 60 प्रतिशत आबादी जो बच रही है उसके पास 4.7 प्रतिशत ही बच रही है संपत्ति, ये लोग बाकी बचे कुछ है। तो सबसे अमीर लोगों ने जो है हमारे यहाँ पे अधिकांश रूप से संपत्ति पे कब्जा कर लिया है। बाकी जो मुख्य जनसंख्या है हमारे देश की यानी कि 60 प्रतिशत से ज्यादा, उनके पास में मात्र और मात्र 4.7 प्रतिशत संपत्ति। तो आप समझ रहे हैं कि कितना ज्यादा डिफरेंस है, और इतने बड़े डिफरेंस को पाटने के लिए हाँ बिल्कुल संभव है आप लोग पुनर्वितरण के सिद्धांत पर कार्य कर सकते हैं। लेकिन देखो कोई भी सिद्धांत, कोई भी प्रणाली पूरी तरह से न्याय संगत नहीं हो सकती। अगर हम लोग ये चीजें माने कि हाँ उनके कमाए हुए संपत्ति से, उनके कमाए हुए धन से हम किसी और का भला इस प्रकार से कर सकते हैं, तो देखो ये पूरी तरह से न्याय संगत नहीं है, क्योंकि उस व्यक्ति ने पूरी जिंदगी मेहनत की, अपना एम्पायर खड़ा किया, लेगेसी बनाई, और हर इंसान ये चाहता है कि मैंने जो किया है वह सब अपने बच्चों के लिए किया। अगर मान लो उसने जिंदगी भर मेहनत की होती और वह घाटे में चला जाता या दिवालिया हो जाता, तो क्या समाज का बाकी हिस्सा उसकी मदद करता? पॉसिबिलिटीज है बिल्कुल भी नहीं है। तो जब उसको लाभ हुआ है, उसके पास में जो विरासत बची है उसमें समाज हिस्सा कैसे मांग रहा है, ये भी एक तर्क का विषय इसमें हो सकता है, इसमें भी कोई दो राय नहीं। तो न्याय संगत पूरी तरह से हम लोग इस सिस्टम को नहीं मान सकते। हालांकि हाँ, जो हमारे अर्थशास्त्री वह विचार प्रस्तुत करते हैं, देखो उनका बात भी अपनी जगह पे ठीक है, उसको भी हम लोग पूरी तरह से अवॉइड नहीं कर सकते। लेकिन भारत में अगर लागू होगा तो उस प्रकार से कुछ लाभ हो सकते हैं जिसकी उम्मीद करते हैं अर्थशास्त्री। पर दुनिया में क्या स्थिति है जरा एक बार इस पर भी नजर मान लेते हैं। आज के समय में जापान दुनिया का सबसे अधिक inheritance लेने वाला देश है, पचपन प्रतिशत लिया जाता है यहाँ पर। इसके बाद दक्षिण कोरिया की स्थिति है पचास प्रतिशत, फ्रांस में पैंतालीस प्रतिशत है विरासत कर, यूके और अमेरिका में चालीस परसेंट है, स्पेन में चौंतीस प्रतिशत है, आयरलैंड के अंदर है तैंतीस प्रतिशत, बेल्जियम में तीस प्रतिशत, जर्मनी में भी तीस और चिली में पच्चीस प्रतिशत। अब जो Sam Pitroda साहब है उन्होंने अमेरिका को लेकर के ही बातें प्रस्तुत की थी, बाद में उन्होंने क्लैरिफिकेशन भी दिया कि मैंने जो कहा है अमेरिका के लिए कहा, पर अमेरिका की स्थिति देखिए इस प्रकार है विरासत कर के मामले में कि पचास राज्यों में से सिर्फ छह में ही लागू है, छब्बीस को स्वीकार नहीं करते हैं। तो भारत को लेकर के क्या आप लोग का दृष्टिकोण है, क्या भारत में लागू होना चाहिए inheritance tax या लागू नहीं होना चाहिए, आप लोग अपने विचार जरूर बताएं मेरे को। हाँ, इसके साथ ही क्या कहते हैं तर्क वितर्क के मामले में क्या पॉइंट है, लागू होने के मामले में क्या है, नहीं लागू करने के मामले में, यह भी जरूर बताना है। और किसका तर्क कैसा लगा यह भी आप लोग बताइए, किसका समर्थन में जाते हैं। और इसके साथ ही देखो एक प्रश्न जो मैंने आप लोग को शुरुआत में दिखाया था, अब जल्दी से आंसर कमेंट कर दीजिए, क्योंकि इतने बढ़िया से आपको चीज़ें समझाई गई हैं, तो मुझे लगता है कि आपको कोई डाउट तो रहा नहीं होगा। अपने मेंस के नोट्स भी ज़रूर बना लीजिएगा और इसके साथ ही वीडियो को बाकी साथियों तक शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इंपॉर्टेंट है चीज़, ताकि वह भी चीज़ों को जानते समझते हुए परीक्षा की तैयारी कर सकें। और हाँ, वीडियो को लाइक किए बिना नहीं जाना है। हाँ, आपको आंसर चाहिए होगा तो देखिए आप लोग की स्क्रीन पर है। उम्मीद करता हूँ कि सही रहा होगा। बाकी बातें हम लोग करेंगे अगले वीडियो में कुछ नए विषयों के साथ। तब तक के लिए विदा दीजिए। Thank you so much.